और ये जनता की जीत है और लोकतंत्र की जीत है हम पहले से यही कह रहे थे कि ये लड़ाई हमारी मोधी वर्सेस जनता है लोग है तो आट्रावी लोगसबा के चुनाव में हम विनमरा विनमराता से जन्मत को स्विकार करते हैं इस बार जनता ने किसी एक दल को पूर्ण बहुमत नहीं दिया खास कर सत्तादारी दल बाजपा ने एक व्यक्ति एक चेहरे के नाम पर वोट मांगा अब ये स्पस्ट हो गया है कि ये मैंडेट मोधी जी के खिलाब गया है ये उनकी राजनाइतिक और नाइतिक हार है जो व्यक्ति बार बार अपने नाम से ही हर जगे ओट मांगते थे उनकी ये बहुत बड़ी हार है और नाइतिक द्रस्टी से ये तो उनको बहुत बड़ा नुक्सान हुआ है आप जानते हैं कि कॉंग्रेस पार्टी और हमारे इंडिया गटबंदन से बहुत प्रतिकूल माहोल में चुनाओ लड़ा सरकारी मशनरी ने कदम कदम पर अवरोध डाला बैंक खाते सीज करने से लेकर तमाम नेताओं के खिलाब अभियान चलाया फिर भी सुरू से आखिर तक कॉंग्रेस पार्टी का कैम्पेन सकारात्मक था पॉजिटिव था हमने महंगाई, बेरोजगारी, किसानों और मजदुरों की बधाली और समिदान संस्ताओं के अदुर्प्यों जैसे विश्वों को केंडरी मुद्दा बनाकर हम जनता के सामने गए थे इन मुद्दों पर बड़ी संख्या में लोग हम से जुड़े, हमारा समर्तन किया, प्रदान मंत्री ने जिस तरह का कैम्पेन किया, वो इत्यास में लंबे समय तक याद रखा जाएगा कॉंग्रेस के घोशना पत्र के बारे में मोदी जी ने जो जूट फैलाया, जनता ने उसे समझ लिया मैं इस मोके पर कहिना चाहूंगा कि स्री राहूल गांदी जी की दोनो यात्राए, भारत जोडो यात्रा और भारत जोडो न्याय यात्रा के दवरान लाखो करडो लोकों को मिलना, लोकों की समझाओं को सुनना और आगे चलकर उन समझाओं का हल डूनना, हमारे कैंपेन का आधार बना हमने इसी को पांच नयाय और पच्चीस गैरेंटी का नाम दिया और इसी के आधार पर हमने गारेंटी कार्ड बनाया, हमारे कार्यकरता उसे लेकर घरगर पहुँचे और लोकों को संपर्क करे। इसके अलावा जो एक महत्मून बात है, वो भाजपा नेतरत की अहंकार की वज़े से हुई, उन्होंने धीरे धीरे सारे समिधानिक संस्ताओं के उपर गैर कानूनी तरीके से कबज़ा करने की कोशिश की, फिर इनका उपयोग विरोधी दल के खिलाब करने लगे, जो दब गया, उसे दबा के अपने तरफ लिया, जो नहीं दबे, उसकी पाटी को तोड़ दिया, नहीं तो फिर जेल में डाल दिया। लोकों को ये विश्वास हो गया था कि मोदी जी को एक मोका और मिला, तो अगला हमला समिदान पर सीधा होगा और लोकतंतर पर होगा। इसलिए लोकों को इसके प्रमान नए संसत सत्र के साथ ही दिखेंगे। खुशी इस बात की है कि भाजपा इस सेडेंतर में अब सपल नहीं हो पाएगी। मैं इस अवसर पर CPP, Chairperson, स्रीमती सोन्या गांदी जी, हमारे लोकप्रियनिता रहूल गांदी जी, प्रियांका गांदी जी का विशेश महीं दन्यवाद करना चाहता हूँ और इन्होंने दिन रात बराबरी से पूरे देश में कैमपेन किया और हमें एक मजबूत स्थिती में पहुचाने के लिए भारी मदद इन्होंने की और मैं ये कहूंगा कि इनके वज़े से हमको बहुत बड़ा प्रोजसान देश में मिला और आज ये स्थिती जो बनी है उ हमारे करडो कार्यकरता जो है देश में उन्होंने भी हमारा साथ दिया इसलिए मैं बहुत बहुत उनको धन्यवाद देता हूँ आखिर मैं इंडिया गटबंदन के अपने सभी सातियों और सुपचिंतकों का धन्यवाद करता हूँ सभी एक साथ मिलकर एक स्वर में रहे सभी ने मिलकर परचार किया और एक दूसरे की मदद की हमारे हजारों लाखों कारेकरताओं ने अच्छे तालमेल के साथ काम किया आप सभी का धन्यवाद अभी हमारी लड़ाई अंजाम तक नहीं पहुंची है हम सब को आने वाले दिनों में इसी तरह लोगों के अधिकारों के लिए समीदान की रक्षा के लिए लोगतंत्र के बचाओ के लिए देश की तरक्षी के लिए सीमाओं पर सुरक्षा के लिए लड़ते रहना चाहेंगे हमें सुनिश्चित करना होगा कि संसद सुचारू रूप से चले विपक्ष के मुद्दों को प्रात्मिक्ता मिले संसद में उन पर भैस हो आने वाले दिन महत्पूर्ण होंगे हम आप से बात करेंगे जब कभी भी मोका मिले आप सभी को मेरा धन्यवाद और आपका साथ भी हमको रहा और हमने चुनाओं में भी जहां जहां हमको जितना हो सकता है वो साथ आपने दिया इसलिए आप सभी को भी मुझे धनिवाद करता हूँ और सभी को नमस्कार शुक्रिया खरगे जी मैं राहुल जी से गुजारिश करूँगा वह आपको सम्भूजित करें खरगे जी आपने बड़ी सभी बात बोली जहां तक आप हमारी मदद कर सकते थे उसी लेवल तक मदद की देखिए ये चुनाओ इंडिया गटबंदन और कॉंग्रेस पार्टी सिरफ एक राजनेतिक दल के खिलाफ नहीं लड़ी थी ये चुनाओ हम पीजेपी एक राजनेतिक दल हिंदुस्तान के इंस्टिटूशन्स हिंदुस्तान का जो पूरा गवर्नन्स का स्ट्रक्चर है इंटेलिजन्स एजन्सीज सीबी आई, एडी, ये सब आधी जुडिशरी इन सब के खिलाफ हम लड़े थे क्योंकि इन सब संस्थाओं को इन सब इंस्टिटूशन्स को नरेंद्र मोदी जी ने और अमित शाह जी ने कैप्चर करा, धंकाया, डराया पर इसकी तो मैं बात करता रहता हूँ आपको मतलब काफी बार कहा है कि आपका भी रोल रहना चाहिए और उस रोल को काफी लोगों ने किया काफी लोगों ने खुल के किया काफी लोगों ने छुप के किया और आपके emotions कहां थे हमें मालूम है लड़ाई समविधान को बचाने की थी Constitution को बचाने की थी और मैं आपको सच बताऊं तो मेरे माइन्ड में था पहले से जब इन्होंने हमारा bank account cancel किया जब Chief Ministers को जेल में डाला पार्टियां तोरी मेरे माइन्ड में था कि हिंदुस्तान की जनता अपने सम्विधान के लिए एक साथ खड़ी होके लड़ जाएगे और ये सच साबित हुआ मुझे में भरोसा था और मैं हिंदुस्तान की जनता से इंडिया गटबंदन के पार्टनर से Congress Party के हमारे सब नेताओं और बबबर शेर कार्यकरताओं से दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ आपने सब्विधान को बचाने का पहला और सबसे बड़ा कदम ले लिया है Congress Party Congress Party ने इस चुनाओं में Congress Party के सब नेताओं ने दो तीन चीज़ें की सबसे पहले हमने इंडिया गडबंदन के पार्टनर्स की रिस्पेक्ट की उनकी जो wishes थी उनको हमने साथ लिया और आपने देखा होगा कि जहां भी गडबंदन लड़ा हम एक होके लड़े दूसरी बात Congress Party ने Clarity से हिंदुस्तान को एक निया विजन दे दिया है प्रो पूर विजन प्रो प्रड़क्शन विजन हिंदुस्तान को इंडिया गडबंदन ने साथ दे दिया है यह जो हमारा performance हुआ है इंडिया गडबंदन का performance हुआ है इसके पीछे Constitution जनता अधानी जी को मोधी जी से directly correlate कर रही है मोधी जी की हार होती है stock market कहता है भया मोधी जी गए तो अधानी जी गए मतलब direct relationship है corruption की relationship है और देश ने Narendra Modi जी को साफ कह दिया है कि हम आपको नहीं चाहते है and this is the main thing that this election has said the country has unanimously and clearly stated we do not want Mr. Narendra Modi and Mr. Amit Shah to be involved in the running of this country we do not like the way they have run this country we do not appreciate the way they have attacked the constitution we do not appreciate the way they have run this country for the last 10 years so that is a huge message to Mr. Narendra Modi I would like to thank everybody who has participated in this election I am extremely proud of the people of India I am extremely proud of the people who have resisted this onslaught on the constitution और अंत में मैं आपको कह दूँ कि इसको बचाने का काम हिंदुस्तान के सबसे गरीब लोगों ने किया है सबसे गरीब लोगों ने किया है मजदूरों ने किया है किसानों ने किया है गलेटों ने किया है आदिवासियों ने किया है पिछडों ने किया है इन लोगों ने इस constitution को बचाया है इस constitution ये constitution देश की आवाज है बहुत सारे लोग ने इसको नहीं बचाया छुप रहे गए थे मगर हिंदुस्तान के सबसे गरीब लोग सबसे कमजोर लोग खड़े हो गए और उन्होंने इस Constitution का बचाया मैं उनका धन्यवाद करना चाहता हूँ उनसे कहना चाहता हूँ कि कॉंग्रेस पार्टी आपके साथ खड़ी है जो हमने आपको वायदे किये थे हम वो वायदे आपके लिए पूरे करेंगे जाती जनगरना महालक्ष्मी ये हमारे वायदे हैं धन्यवाद शुक्रिया राहूल जी अभी तीन चाह सवाल सिर्फ हम लें और इसे बीज बड़ी जानकारी नतीजों के बाद प्रेस कॉंफरेंस की कॉंग्रेस ने कॉंग्रेस मेतार राहूल गांधी ने इस प्रेस कॉंफरेंस के दोरान कई बड़े बयान भी दिये हैं उन्होंने कहा 2024 चुनाव सम्विधान को बचाने की लड़ाई थी विपक्ष के खिलाफ एजेंसियों को खड़ा किया गया उनके खिलाफ ये लड़ाई थी तो नतीजों के बाद कॉंग्रेस ने प्रेस कॉंफरेंस की और इस प्रेस कॉंफरेंस में मलिकार जुर खड़गे सोनिया गांधी और राहूल गांधी मौजूद रहे !!! नच्पाइण करे चृलाएं के दिशुमाथ, प्लीज, चृलाएं के दिशुमाथ, है था illsैंगाथ Although NDA has emerged as you know they are getting the majority but some of its partners have been your partners in the past including the TDP and J DU So, have you decided to sit in the opposition or there are chances of government formation by the India government? We, as we have said earlier, we are going to have a meeting with our partners, the India Alliance partners. I believe that meeting is tomorrow and these questions will be raised there and they will be answered there. We are, we, we respect our Alliance partners and we are not going to make statements in the press without asking them their opinion. Sir, you are saying that this is a horrible victory of Hindustan, a victory of saving So, if you are sitting in Vipaksh and don't do it before the government, because the number is not the number of India and the India Alliance, and if they don't do it before, then how do you will be able to give their rights to them? That is the question that you are asking from the other way. Tomorrow we will decide. There is a meeting of the India government. Tomorrow we will decide our Alliance. There is a fine line. So, whatever the India government will decide, we will take action. And we want to be asked, please. Mr. Fargo, please, please. Mr. Fargo, Mr. Fargo, please, please. Mr. Fargo, please. Mr. Fargo, sir. Mr. Fargo, Sir, Sir, Mr. Fargo, we also wanted to ask you that the AGAC and that there are meetings on the BJP right here and the NDA have been on top of their hearings with the majority of the NDA. So, it helps the NDA. It does not make a member of the NDA. How do you think there is a member of the NDA? पीजेपी में भी खेमे बंदी होगी इसको लेके और क्या खुद नरेंद मोदी को ये फैसला लेना चाहिए देखिए अभी राहूल गांदी जी ने आपके सामने इस पस्ट किया जब तक हम अपने अलाइंस पार्टनर से बात नहीं करेंगे और जो नए पार्टनर हमको जुड़ने वाले हैं उनसे भी किस तरीके से हम बात करके अपने को मिजॉर्टी बना सकते हैं वो देखेंगे सारे स्टैटेजीज अगर यहीं मैं बोलूँगा फिर मोदी जी हुशार हो जाएंगे इसलिए जैराम जी जैराम जी जैराम जी और आप दोनों सीटों से जीते हैं बढ़ाई आप कौन सी सीट रखने वाले हैं नहीं सब दोनों सीटों से जीता हूँ और राइबरेली और वाइनार के जो वोटर्स हैं उनका दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ अब डिसाइड करना है कौन सी सीट पे मैं रहूंगा थोड़ा पूछूँगा और फिर डिसाइड करूँगा दोनों सीटों में तो नहीं रह सकता हूँ बट अभी डिसाइड नहीं किया है राउल जी भारत जोड़ो यात्रा के लिए जब आप निकले थे तब से लेके अब तक काफी काफी लंबी यात्रा रही काफी बीच में उतार चड़ावाए अब 100 का अकड़ा आपने चुआ है 2009 में जब इसी तरह का मेंडेट आया था तो पार्टी के अंदर दो रहे थी एक हम विपक्ष में रहें पार्टी मजबूत करें सरकार के साथ जाए आप सरकार के साथ नो में 2009 में 2009 में तो क्या वात ने ने 2009 में दोबारा जब वहुमत मिला था तब एक रहे थी कि आपक्ष क रहके आप और पार्टी मजबूत करना चाहते हैं आप चाहते क्या हैं नहीं देखिए हम एक कोलिशन के भाग हैं ठीक है अगरेस पार्टी है बाकी पार्टियां है और उनके साथ अभी हमारा डिसकॉशन नहीं हुआ है हमने उन से कहा था इंडिया पार्टनर से कहा था कि को हमारी मीटिंग होगी और उस मीटिंग में हम यह जो सवाल है इसको डिसाइड करेंगे तो सच मुझ में इस सवाल का जवाब आज हमारे पास है नहीं कल होगा कि अमेठी में आपके लिए कहा गया कि राहूल गांदी ने अपने पीए को चुनाव लाड़ा दिया अब उन्हीं किशोरी लाल शर्मा जी जो है वह वो 40 साल से अमेठी में कॉंग्रेस पार्टी के लिए काम कर रहे हैं और उनका अमेठी की जनता के साथ रिष्टा है शायद बीजे पी के लोगों ये बात समझ नहीं आई थी कि किशोरी लाल शर्मा जी अमेठी से बहुत क्लोसली कनेक्टिड व्यक्ति हैं और इसलिए उनक को कंग्रेचुलेट करना चाहता हूं कि अच्छी तरह वो जीते हैं और उनको उनको बारे में ये कहना है और इसे बीज वस्मृती रान